हलो एभरिवन, सर्दियों का मोसम है और वजार में चने का साग मिल रहा है चने का साग इम्यूनिटी को बुष्ट करने में मददगार माना जाता है इतने ही नहीं चने का साग खाने से बलड सर्कुलेशन को भी सही रखा जा सकता है चने का साग में प्रोटीन, फाइबर, केल्सियम, आइरन, आधी बिटामिन पाए जाते हैं या कबज, पिलिया, आधी रोगों के लिए फाइदे मन माना जाता है तो मैंने यहाँ पर धाइसो ग्राम चने का साग लिया है यहाँ पर जो मोटे डंटल है उसे मैंने हटा दिया है और जो सोप्ट डंटल है उसे मैंने रख लिया है रच्छी तरह से चून कर धो कर मैंने लिया है तो जितना यहाँ पर चने का साग लेना है उससे यहाँ पर आधा यहाँ पर भतुए के साग को लेना है इस दोनों को जब मिला के बनाते हैं तो इस साग का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है तो मैं जिस तरीके से बना रही हूँ बहुत ही अच्छा लगता है इसका स्वाद अब एक बार बना कर इसे देखे ट्राइ करें बहुत ही अच्छा लगने वाला है तो यहाँ पर देखे सभी को कुकर में डाल देंगे और लगभग यहाँ पर आधा गिलास पानी डालेंगे यह एक कप के लगभग होगा पानी और इसे ढखकन बंद करेंगे और चुले पे चड़ाएंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर दो सी टियाने तक पका लेंगे और जब तक यह साग पकता है तब तक मैं यहाँ पर लसन यहाँ दस से बारा कली लसन है उसे छोटे टुकड़ों में काट कर रखेंगे और यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्ची ली है इसे भी छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेंगे आप अगर तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो आप अपने अनुसार यहां पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं उसके बाद मैंने यहां पर दो मेडियम साइज के प्यांज लिये हैं उसे भी छोटे पीस में इस तरह से काट कर रख लेना है तो मैंने काट लिया है इसके बाद मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिये हैं तो इसे भी छोटे पीस में काट कर रख लेते हैं यहाँ पर देखिए बख चुका है साग और इसका प्रेसर अपने से निकलने मेंने दिया है और इसे अब मैं खोल के दिखा रहे हों देखिए तो यह ऑग चुका है पर अगर इसे उसे मैंसे पैज नहीं होगा इसे पीछन पड़ेगा तो देखिए इस तरह से जब ठंडा हो जाएगा तो आज पीस लेंगे तो में करने एभर मैंश कर दिखा रहे हैं ये Eigen नहीं हो मसका पूरी तरह से तो इसे जार में डाल कर पीश लेंगे इसमें पानी उपर से बिलकुल नहीं डालना है तो इसमें जो पानी है उसी से अच्छी तरह से पीश जाएगा त्यहां मैंने देखिए आधा इनसे भी थोड़ा सा छोटा मैंने अद्रक का टुकडा और दो हरी मिर्ची और लसन का कली मैंने यहां पर छे लिया है और इसे डाल कर पीश लेंगे इसे जरूर डालिएगा बहुत अच्छा लगता है इससे स्वाद आता है अगर आप मिर्ची यहां कम खाना चाहते हैं तो एक मिर्ची डाल सकते हैं उसके बाद पीशने के बाद इसे एक बरतन में निकाल कर रख लेते हैं तो यहां पर जार में थोड़ा से साग था तो मैंने थोड़ा से पानी लिया और इसे भी निकाल लिया अब मैंने चूले पे कडाही को चड़ा दिया है और यहां पर डेड़ चमच मैंने सरसो का तेल लिया और इसे अच्छी तरह से गरम होने तो यहाँ पर लसान, अदरक, मिर्ची, प्याँच सभी को डालेंगे तो मैंने डालने समय बिल्कुल लो फ्लेम किया था और जब मैं सभी को डाल लूँगी उसके बाद मीडियम फ्लेम कर दूँगी तो अब मैंने सभी को डाल लिया है अब मैंने यहाँ पर मीडियम फिलेम कर दिया है और मीडियम फिलेम पर ही इसे ब्राउन होने तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए गुल्डन कलर तो देखिए यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है प्याज का तो अब मैं यहाँ पर मसाले डालूँगी तो मैंने बिल्कुल लो फिलेम कर दिया है हल्दी, गरम मसाला, सबजी मसाला, कसुरी मेथी और कास्मेरी, लाल मेर्च को मैंने यहाँ पर आधे आधा चमर डाला है और यहाँ पर हिंग मैंने डाला है विल्कुल थोड़ा सा चुटकी भर मैंने यहाँ पर हिंग डाला है और सभी को भूनेंगे तो मैंने यहाँ पर ज्यादा भूना नहीं है पंद्रा सेकेंड लगभग भूना है मसाले को और तुरंट मैंने यहाँ पर टमाटर डाल दिया और लो फिलेम ही मैंने रखा है और यहाँ पर डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार और इसको डालने के बाद जब तक टमाटर नहीं गल जाता है लो फिलेम पर इसे भूनेंगे बहुत अच्छा लगता है कसूरी मेथी जरूर डालिएगा बहुत अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं पीशा हुआ साग को डाल दूँगी साग को डालने के बाद बरतन में थोड़ा साग चिपका हुआ था तो मैंने यहाँ पर लगभग दो चमच पानी डाल के उसे भी डाल लिया है तो डालने के बाद इसे मैं मिडियम फिलेम पर एक मिनट पकाऊंगी और लो फिलेम पर मैं इसे लगभग दो से तीन मिनट पकाऊंगी उसके बाद यह खाने के लिए बिल्कुल त्यार है उसके बाद फिलेम कर देंगे बंद इसमें धनिया पत्ता डालने की जोरत नहीं है ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है रोटी और पराठे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है आप चाहें तो चावल के साथ भी खा सकते हैं आप चाहें जीस किसी से भी खाईए बहुत ही अच्छा स्वादाने वाला है अगर फ्रेंड्स आप लोगों को जरा सभी मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू